C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारपस्तु थे कक्षा 10 के लिए उर्दू की द्वनी पाठे पुस्तक नवाए उर्दू भाग 2 सबक जोश मलिहाबादी तारुफे शायर जोश मलिहाबादी पैदाईश 1898 वफात 1982 शबीर हसन खान नाम तखलुस जोश और वतन मलिहाबाद था पैदाईश लखनओ में हुई इल्म औ अदब की रिवायत खानदान में बुजर्गों से चली आ रही थी जोश की इप्तिदाई तालीम औ तर्बियत घर पर हुई अर्बियो फार्सी में अच्छी इस्तिदाद पैदा की इसके बाद लखनओ, सीतापूर, आगरा और अलीगड में तालीम हासिल की 1916 में वालिद के इंतिकाल के बाद वो कोलकता चले गए यहां उनकी मुलाकात रबिंदर नाथ टेगोर से हुई टेगोर की शक्सियत और शायरी ने जोश को मतासिर किया 1924 में वो उस्मानिया यूनिवरस्टी हैदराबाद के दारुल तर्जमा में नाजिर अदब के ओहते पर मुलाजिम हो गए 1934 में देली आ गए, यहां उनके कई शेरी मजमुए शाया हुए कलम के उन्वान से एक रिसाला भी जारी किया इसके बाद वो पूना की एक फिल्म कमपनी में मुलाजिम हो गए आजादी के बाद हुकूमत हिंद के रिसाले आज कल देली के मुदीर मुकरर हुए 1955 में उन्हें पदम भूशन के एजास से नवाजा गया इसलामबाद पाकिस्तान में उनका इंतकाल हुआ जोश मलीहबादी इंतहाई कादिरुलकलाम शायर थे उनका पहला मजमुए कलाम रूह अदब उन्नीस सो उनत्तिस में शाया हुआ इसके बाद उनके कई मजमुए मनजर आम पर आए जिन में शोला और शबनम, हर्फ और हिकायत और सुम्बूल और सलासिल काबल जिक्र है उनका आखरी शेरी कारनामा नामुकमल तवील नजम हर्फ आखिर है नसर में उनकी मारूफ किताब उनकी आब बीती यादों की बारात है जोशने घजलें और रुबाईयां भी कहीं हैं लेकिन बुनियादी तोर पर वो नजम के शायर है अब्तिदा में उनकी नजमों का मौजू फितरत की तस्वीर कशी था जिसकी वज़ा से उन्हें शायर फितरत कहा जाता था तहरीक आजादी के जेरे असर उन्होंने हुब बेवतन के गीत काए और सियासी मसाइल को मौजू बनाया अपने वलवला अंगेज लबो लहजे की वज़ा से शायर इनकलाब कहलाए अब पेश है जोश मलीहाबादी की एक नजम गर्मी और तेहाती बाजार दो पहर बाजार दुकां गाउं की खलकत का शोर खून की प्यासी शुआएं रूह फरसा लू का जोर आग की रो कारोबारे जिन्दगी का पेच उताब तुन्द शोले सुर्ख जर्रे गर्म जोंके आफ ताब शोर हलचल गुलगुला हैजान लू गर्मी गुबार बैल घोड़े बकरिया भेड़ें कतार अंदर कतार मक्खियों की भिन-भिनाहट गुड की बू मिर्चों की धास खर्पुजे आलू खली गेहूं कद्दू तर्बूज घास धूप की शिदत हवा की यूरिशें गर्मी की रो कमलियों पे सुर्ख चावल ताट के टुकडों पे जो गर्म जर्रों के शदाइद जख्कडों की सख्तियां जख्कडों में खासते बूड़ों की चिल्मों का धुआं माओं के कंधे पे बच्चे गर्दने डाले हुए भूक की आँखों के तारे प्यास के पाले हुए बामुदर लर्जे हुए खुर्शीद के आफात से हर नफस एक आच सी उठती हुई जर्रात से मर्दोजन गर्दिश में चीलों की सदा सुनते हुए चिल्चलाती धूप की रो में चने भुनते हुए यूँशुआएं साय अशजार से च्छंती हुई म्यान से मौसम की तेगे बे अमा निकली हुई लू के मारे बामुदर की रूह घबराई हुई दोस्तों की शकल पर बेगानगी च्छाई हुई आसमा पर अबर के भटके हुए टुकडों का रम नशे में मुमसिक का जैसे वादय जूदो का रम हर रविश पर चिड़ चिड़ापन हर सदा में बेरुखी हर जिगर भुनता हुआ हर खोपड़ी पक्ती हुई सर पे काफिर धूप जैसे रूह पर अकसे गुनाह तेज किरने जैसे बूढ़े सूद खुआरों की निगाह जोश मलिहाबादी मश्क लफज मानी मुराद आम लोग रूह फर्सा रूह को तकलीव देने वाला रौ बहाव धार पेच उताब गुसे की कैफियत तुंद तेज गुलगुला शोर हंगामा हैजान परेशानी, बेचैनी खर्पुजे खर्पुजा की जमा मुराद खर्बुजा शदाइद शदीद की जमा सक्तियां आफात आफत की जमा मुसीबतें हर नफस हर सांस गर्दिश चक्कर तेख बेअमा खुली हुई तलवार जिसके वार से बचना मुश्किल हो बेगानगी अजनबियत बेतालुकी साया अशजार दरख्तों का साया रम भागना दोरना मुमसिक कंजूस वादय जूदो करम इनामो इकराम का वादा रविश तोर तरीका अकस गुनाह गुनाह की परचाई सूद खुआर सूद खाने वाला गौर करने की बात नमबर एक जोश की ये नजम बयानिया है और मनजर निगारी का अच्छा नमूना है नमबर दो जोश को अलफाज का जादूगर कहा जाता है ये नजम इसकी मिसाल है नमबर तीन किसी खयाली या मरई चीज को ठोस शकल में पेश करना तमसील कहलाता है इस नजम में तमसील के कई अच्छे नमूने मिलते हैं मिसाल के तौर पर मियान से मौसम की तेगे बे अमा निकली हुई मश्क सवालों के जवाब लिखिए नमबर एक शायर ने देहाती बाजार की मनजरकशी किस तरह की है नमबर दो दोस्तों की शकल पर बेगानगी क्यों नजर आ रही है नमबर दोस्तों की शकल पर बेगानगी क्यों नजर आ रही थी नमबर तीन लू को रूह फरसा क्यों कहा गया है नमबर चार काफिर धूप से शायर की क्या मुराद है? सफ़ह 144 अमली काम नमबर एक आगे दिये गए अलफास से वाहिद की जमा और जमा से वाहिद बनाईए कतार सख्तियां गर्दने गर्मी अशजार रुह आफाथ इस नजम में इस्तेमाल होने वाले मुहावरों, तश्बीहों और तमसीलों की निशान दही कीजिए नवाए उर्दू भाग दो पेशकष, CIET, NCERT, नई दिल्ली, भारत अजम में आफा होने जही कीजिए, CIET, सकते दिल्ली, नई एक की उड़िए, C-C-C-T,